नमस्कार बच्चों, कैसे हैं बच्चों आप? बच्चों, आज मैं कक्षा सातवीं का विषय प्रौद्योगिकी विज्ञान के अंतर्गत पाठ 20 सजीवों में प्रजनन, इसका मैं तीसरा भाग लेकर आई हूँ बच्चों। आपने देखा होगा बरसात के दिनों में जो गीली मिट्टी रहती है उसके ऊपर कुछ केंचुए निकलते हुए देखा है बच्चों आपने। और बच्चों, जो आसपास बरसात का पानी भर जाता है डबरों में, तो उससे भी आपने कुछ कीड़े निकलते हुए देखे होंगे, मछलियाँ, मच्छर और बहुत सारे कीड़े। आखिर बच्चों, ये जीव कहाँ से आए? आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा। चलिए हम इसके लिए एक क्रियाकलाप करते हैं। आप चित्र में दिखाए अनुसार दो बॉक्स ले लीजिए और एक बॉक्स का आ नाम दे दीजिए और दूसरे डिब्बे का बा नाम दे दीजिए। बच्चों, आप ये पारदर्शी डिब्बे या कोई अन्य डिब्बा भी ले सकते हैं। तो दोनों डिब्बों में ताज़ा गाय का गोबर या भैंस का गोबर भर दीजिए। आ डिब्बे में प्लास्टिक की पॉलीथीन लगा दीजिए ताकि आपको अंदर का सब चीज़ें बाहर से दिखती रहें। और इसके लिए जो आवश्यक सामग्री रहेगी, साथ में आप एक लेंस भी रखिए। अब बच्चों, आप इस पूरे प्रयोग को सेट करके रख दीजिए और आप, आप इसका अवलोकन कीजिए। पाँच छः दिन तक आप लगातार इसका अवलोकन कीजिए। तो बच्चों, डिब्बा बा में आप देखेंगे गोबर में कुछ गड्ढे नुमा रचना दिखाई दे रही है। जब वो गड्ढे नुमा रचना को आप थोड़ा सा हिलाएंगे तो आपको दिखेगा कुछ इल्लिया जैसी संरचना दिखाई देगी। और बच्चों, ये ऐसा क्यों हुआ? डिब्बे आ में कोई भी जीव नहीं बैठा था और डिब्बे बा में मक्खी और मच्छर या कोई अन्य कीड़ों को आपने बैठने दिया था। अब बच्चों, आपने जब डिब्बे बा को खुला छोड़ा था तो इसमें बहुत सारी मक्खी, मच्छर या अन्य कोई कीट आकर लगातार बैठते जा रहे थे। तो जब आपने इस गोबर को हिलाया तो उसमें आपको कुछ अलग संरचना दिखाई दी और फिर और देखते हैं एक दो दिन बाद तो कुछ इल्लियाँ वृद्धि करके कीड़ों में बदल जाती है। तो और जबकि आ डिब्बे में कोई परिवर्तन दिखाई नहीं देता। अब देखिए, डिब्बे बा में इस प्रकार की ये इल्लियाँ और कीड़े बन जाते हैं। डिब्बे में ये क्यों बन जाते हैं बच्चों? क्योंकि ये गोबर आपने खुला रखा था और इसमें कीड़े आकर बैठ गए। अब आपके मन में प्रश्न आ गया होगा कि ये जीव कहाँ से आ जाते हैं बरसात के दिनों में? जीव जो अंडे देते हैं या अपने ही शक्ल के जो जन्म देते हैं, उन्हीं से ये जीव उत्पन्न होते हैं। अब बच्चों, पौधों की तरह जंतुओं में भी लैंगिक प्रजनन होता है और ऐसे जंतुओं में भी नर जनन अंग व मादा प्रजनन अंग पाए जाते हैं। यदि मादा जनन अंग व नर जनन अंग अलग-अलग शरीर में होते हैं तो उसे एक लिंगी कहते हैं, जैसे गाय, बिल्ली और मनुष्य। मनुष्य में भी मादा जनन अंग अलग होता है और नर जनन अंग अलग होता है। बच्चों, कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जिसमें नर जनन अंग और मादा जनन अंग दोनों एक ही अंग में पाए जाते हैं, एक ही शरीर के अंदर पाए जाते हैं। नर जनन अंग और मादा जनन अंग जब एक ही जीव के शरीर में पाए जाते हैं तो उसे द्विलिंगी कहते हैं, जैसे केंचुआ और जोंक। जनन अंगों के अतिरिक्त जंतुओं में कुछ और भी लक्षण पाए जाते हैं जिनके आधार पर नर एवं मादा को अलग रूप से पहचाना जा सकता है। अब अपने आसपास कुछ जंतुओं जैसे गाय, बैल, बकरा, बकरी, मुर्गी, मुर्गा के बाहरी बाहरी लक्षणों को देखने के आधार पर आप उन्हें पहचान सकते हैं कि ये नर है और ये मादा है। लक्षणों के आधार पर नर एवं मादा को स्पष्ट रूप से नहीं पहचाना जा सकता। आप देखेंगे ये छिपकली, सरीसृप वर्ग में ये छिपकली जो ऐसे जंतु जो बच्चे को पैदा करते हैं, अंडे से बच्चे को पैदा करते हैं, लेकिन उनके बाहरी लक्षण बहुत अधिक स्पष्ट होते हैं। कुछ कीड़े होते हैं जिनको बाहरी लक्षणों के आधार पर नर और मादा के रूप में नहीं पहचान सकते। मनुष्य, गाय आदि उच्च वर्ग जंतुओं में विकसित जनन तंत्र पाया जाता है। नर प्रजनन अंग का प्रमुख अंग होता है वृषण, और वृषण में शुक्राणु बनते हैं और ये नर युग्मक हैं। मादा प्रजनन तंत्र का प्रमुख अंग अंडाशय है। अंडाशय में अंडाणु बनते हैं, ये मादा युग्मक है। अंडाणु शुक्राणु की तुलना में काफी बड़े, अचल मतलब गति नहीं करते हैं, गोल अंडाकार होते हैं। अंडाशय से बाहर निकले अंडाणु अंडवाहिनी में पहुंचते हैं। अंडवाहिनी में शुक्राणु अंडाणु की ओर आकर्षित होते हैं। शुक्राणु अंडाणु के भीतर प्रवेश करते हैं और शुक्राणु का केंद्रक अंडाणु के केंद्रक से जुड़ जाता है। इस क्रिया को निषेचन कहते हैं। अधिकांश जंतुओं में अंडाणु का निषेचन मादा शरीर के भीतर होता है। इसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। जैसे मनुष्य ये निषेचित अंडाणु है। सामान्यतः जो जलीय जीव होते हैं बच्चों और उभयचर जंतु, जैसे जलीय जीव मछली, उभयचर जंतु मेंढक में अंडाणुओं का निषेचन मादा शरीर के बाहर जल में होता है। मादा मेंढक अंडाणु को पानी में छोड़ देती है, नर शुक्राणु को अंडाणु के ऊपर गिरा देता है। शुक्राणु और अंडाणु लसलसे पदार्थ के रूप में पानी में तैरते रहते हैं। इस प्रकार के निषेचन को बाह्य निषेचन कहते हैं। देखिए बच्चों, ये मेंढक उभयचर जंतु है, लेकिन जब इसको अंडे देना होता है तो ये थोड़े से पानी के पास आ जाता है और ये अंडे को देकर और फिर इसी के ऊपर शुक्राणु नर अपना शुक्राणु गिरा देगा और बाद में उससे छोटा जीव बनेगा, लार्वा टैडपोल के रूप में निकलेगा। अंडाशय बार बार विभाजित होकर फिर इससे टैडपोल बनेगा। टैडपोल से छोटे से मेंढक के सभी अंग बनेंगे और बाद में पूर्ण विकसित मेंढक बन जाएगा। निषेचन के पश्चात अंडाणु युग्मनज कहलाता है। युग्मनज एक कोशिका रचना होती है जो बार-बार विभाजित होकर आकार में बढ़ जाता है। पहले ये दो बार विभाजित होगा, फिर दो से ये चार बार विभाजित होगा और फिर चार से आठ बार विभाजित होगा और फिर और कोशिकाएं विभाजित होकर भ्रूण में परिवर्तित हो जाती है। भ्रूण में धीरे-धीरे सभी अंग बनते जाते हैं, जिससे छोटे जीव या शिशु में ये भ्रूण बदल जाता है। युग्मनज से शिशु बनने की प्रक्रिया को परिवर्धन अथवा विकास कहते हैं। अब ये देखिए, दो से चार, चार से आठ और फिर और कोशिकाएं डिवाइड होकर इस प्रकार से ये भ्रूण का विकास होता है और फिर भ्रूण में धीरे-धीरे सभी अंग बन जाते हैं। जो अंग एक तंत्र के अंतर्गत कार्य करते हैं वो निर्मित हो जाते हैं और बाद में पूर्ण विकसित शिशु जन्म लेता है। स्तनधारियों में भ्रूण का परिवर्धन गर्भाशय में होता है तथा ये पूर्ण विकसित शिशु को जन्म देते हैं और ऐसे जंतुओं को जरायुज कहते हैं। कीट, मछली, मेंढक, सर्प तथा पक्षी अंडे से बच्चे उत्पन्न करते हैं। इन जंतुओं को अंडज कहते हैं। अब देखिए, ये कीट के अंडे निकल रहे हैं, ये मछली के अंडे हैं और ये सर्प के अंडे हैं और ये पक्षी के अंडे हैं। तो ऐसे जीव जो अंडे से बच्चे को पैदा कर रहे हैं वो अंडज कहलाते हैं। कुछ अंडजों में अंडे से बाहर निकला शिशु अपने जनक के समान नहीं होता है। इनमें से जो अंडे से इल्ली, इल्ली से संखी या प्यूपा और संखी से पूर्ण विकसित जीव बनता है, इसे कायांतरण जैसे मक्खी मच्छर में होता है। ये देखिए, पहले अंडा बना, अंडे से इल्ली बना, इल्ली से संखी या प्यूपा बना और फिर विकसित जीव बना। इस प्रक्रिया को कायांतरण कहते हैं। ये मक्खी में दिखाई दे रही है और इसके अलावा और भी कीट होते हैं जिसमें ये प्रोसेस पाई जाती है। जीव में अलैंगिक जनन। अब बच्चों, जैसे हमने पौधों में देखा था अलैंगिक प्रजनन, ऐसे ही जीवों में भी अलैंगिक प्रजनन होता है। अलैंगिक प्रजनन में दो लिंग की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जब अमीबा अपने ही जैसे जीव को जन्म देता है, नए जीव को जन्म देता है, तो वो अलैंगिक प्रजनन होता है। तो जब अमीबा को पर्याप्त भोजन मिल जाता है तो इसका शरीर दो भागों में बंट जाता है, जिसे और प्रत्येक दो भाग धीरे-धीरे एक नए जीव में बदल जाता है, तो इसे विखंडन या विभाजन कहते हैं। अब जीव में अलैंगिक प्रजनन की एक और विधि है जो उभार के द्वारा होता है। वो उभार को कलिकायन या मुकुलन कहते हैं। ये जो हाइड्रा दिख रहा है ना, ये अपने शरीर में एक छोटा सा उभार बना लेता है। उभार बनाने के बाद शरीर में ये धीरे से वो उभार वृद्धि करता है। वृद्धि करने के बाद ये मुख्य शरीर से हटके और फिर नए प्रकार से पूर्ण वृद्धि करता है, तो इसे कलिकायन या मुकुलन कहते हैं, जैसे हाइड्रा में। अब बच्चों, अलैंगिक प्रजनन की एक और विधि है, जैसे मरम्मत। आपने देखा होगा अपने घर के आसपास छिपकली की पूंछ टूट जाती है, कट जाती है और थोड़े दिन बाद पुनः वो पूंछ आ जाती है। तो अपने ही शरीर के क्षतिग्रस्त अंगों की मरम्मत करके पुनः उन अंगों का निर्माण कर देना ही मरम्मत कहलाता है और ये अलैंगिक प्रजनन का एक प्रकार होता है। अब बच्चों, हमने इस पाठ में क्या सीखा?
जीवों द्वारा अपने समान नए जीव उत्पन्न करना प्रजनन कहलाता है। सजीवों में लैंगिक, अलैंगिक दो विधियों के द्वारा प्रजनन होता है। लैंगिक जनन में नर एवं मादा जनकों की आवश्यकता होती है। नर जनन इकाई मादा जनन इकाई के मेल को निषेचन कहते हैं। उच्च वर्ग के जंतुओं में प्रमुख नर जनन अंग वृषण तथा मादा जनन अंग अंडाशय है। जंतुओं में आंतरिक तथा बाह्य दोनों तरह से निषेचन होता है। युग्मनज से भ्रूण तथा भ्रूण से शिशु बनने की क्रिया को परिवर्धन या विकास कहते हैं। बच्चे पैदा करने वाले जंतु को जरायुज तथा अंडे देने वाले जंतुओं को अंडज कहते हैं। शरीर के कटे भागों से संपूर्ण जीव का बनना पुनर्जनन कहलाता है। अब बच्चों, आप लोग कॉपी पेन उठाइए। अब हमारी आ गई है अभ्यास की बारी। तो सबसे पहले प्रश्न नंबर पहला, अलैंगिक व लैंगिक जनन में मुख्य क्या अंतर है? प्रश्न नंबर दो, प्रजनन किसे कहते हैं? प्रश्न नंबर तीन, अमीबा में अलैंगिक प्रजनन को चित्र द्वारा समझाओ। प्रश्न नंबर चार, पुनर्जनन किसे कहते हैं? उदाहरण देकर समझाओ। प्रश्न नंबर पाँच, लैंगिक व अलैंगिक प्रजनन को उदाहरण सहित समझाकर लिखिए। प्रश्न नंबर छः, नर जनन अंग शुक्राणु व मादा जनन अंग अंडाशय अंग का चित्र बनाइए। अब बच्चों, मैं आपको एक प्रोजेक्ट वर्क दे रही हूँ। आप इन प्रश्नों के उत्तर लिखिए और आप अपने आसपास या जो मोहल्ला क्लास चल रही है अभी मिडिल स्कूल के बच्चों की, तो आप उसमें जाके अपने आसपास बड़ों से या जो मोहल्ला क्लास ले रहे हैं शिक्षक और आपके गांव के लोग, प्रतिष्ठित लोग, तो आप उनको दिखाकर इसको चेक करवाइए। अंडे देने वाले तथा बच्चे देने वाले किन्हीं पांच पांच जंतुओं की सूची बनाकर आप इन प्रश्नों के उत्तर देना है। अंडे देने वाले जंतु एक दो तीन चार पाँच, बच्चे पैदा करने वाले जंतु एक दो तीन चार पाँच। और बच्चों, आप इसमें चित्र भी चिपका सकते हैं। फिर इसी में प्रोजेक्ट के लिए दूसरा प्रश्न रहेगा, अंडे देने वाले ऐसे दो जंतुओं के नाम लिखिए जिनके अंडे से निकला शिशु अपने जनक के समान होता है। फिर उन दो जंतुओं के नाम लिखिए जिनके अंडे से निकला शिशु अपने जनक के समान नहीं होता है। फिर चौथा प्रोजेक्ट के लिए क्वेश्चन है, उन दो जंतुओं के नाम लिखिए जिनके बच्चे जन्म लेने के तुरंत बाद चल फिर सकते हैं। फिर एक और प्रोजेक्ट का क्वेश्चन है, उन जंतुओं के नाम लिखिए जिनके बच्चे अंडे से निकलने के तुरंत बाद चलने फिरने लगते हैं। धन्यवाद बच्चों, आपने कक्षा सातवीं का पाठ बीस के तीनों भाग देख लिए हैं और इससे संबंधित सभी प्रश्नों को कर लिए हैं। आप बच्चों जल्दी से सारे प्रश्नों के उत्तर लिख लीजिए और फिर आगे की कक्षाओं में और फिर कभी जो भी पाठ्य मिलेंगे, प्रयोग मिलेंगे, प्रोजेक्ट मिलेंगे तो उसमें मैं आपसे फिर मिलूँगी। धन्यवाद बच्चों।